आइए जानते हैं यहाँ से कुछ अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। नीतीश कुमार को क्यों 2025 तक मुख्यमंत्री बनाए रखना चाहती है बीजेपी? भारत जोड़ो न्याय यात्रा को बंगाल में भी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा, बोले कांग्रेस नेता अधीर रंजन। निजामुद्दीन औलिया दरगाह पहुँचे फ्रांस के राष्ट्रपति, कव्वाली का भी लिया आनंद। शिंदे सरकार ने सुलझाया मराठा आरक्षण का पेच, मनोज जरांगे बोले खत्म कर रहा हूँ आंदोलन। हाँ ये सही है, लेकिन क्या मुल्क में यही चलता रहेगा? एसआई रिपोर्ट पर बोले प्रोफेसर इरफान हबीब। जंग के बीच आया इंटरनेशनल कोर्ट का फैसला, इजराइल को गाजा में नरसंहार रोकने का आदेश। ये सऊदी के मुसलमानों की क्राउन प्रिंस के नए फैसले को लेकर खफा हुए लोग। भारत और भारत के बाहर पद्म भूषण अवार्ड जीतने के बाद मिथुन चक्रवर्ती ने दिया अनोखा रिएक्शन। और तन्मय अग्रवाल ने बना दिया रिकॉर्ड। बिहार में सियासी बदलाव को लेकर हलचल तेज है। नीतीश कुमार ने आज अपने नेताओं की बैठक बुलाई है। सूत्रों के मुताबिक इस मीटिंग में विधायक दल की बैठक बुलाने पर फैसला लिया जा सकता है। बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व नीतीश कुमार को 2025 तक सीएम बनाए रखना चाहता है, जिसके कई कारण भी है। बिहार बीजेपी ने आज लोकसभा चुनाव को लेकर एक मीटिंग बुलाई है। बिहार बीजेपी की कार्य समिति की बैठक आज शाम चार बजे पटना ऑफिस में होगी। इसमें सभी सांसदों और विधायकों को भी बुलाया गया है। बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव और बिहार के प्रभारी विनोद तावड़े भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। इस बैठक में बीजेपी लोकसभा चुनाव की तैयारियों के साथ-साथ बिहार के मौजूदा राजनीतिक हालात पर भी चर्चा करेगी। बीजेपी ने राज्य में लोकसभा चुनाव के साथ विधानसभा चुनाव कराने के विचार को खारिज कर दिया है, जिसके पीछे कई वजहें हैं। बीजेपी का मानना है कि लोकसभा चुनाव के साथ विधानसभा चुनाव होने से लालू, तेजस्वी जैसे अन्य फैक्टर हावी हो जाएँगे, जिसका पार्टी को नुकसान हो सकता है। विधानसभा चुनाव साथ में कराने पर नीतीश कुमार की एंटी इनकम्बेंसी भी नुकसान कर सकती है। पश्चिम बंगाल कांग्रेस के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने कहा है कि उनकी पार्टी को पश्चिम बंगाल में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तहत सार्वजनिक बैठक करने की अनुमति मिलने में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। सिलीगुड़ी में पत्रकारों से बात करते हुए अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि पार्टी कुछ जगहों पर सार्वजनिक बैठकें आयोजित करना चाहती थी, लेकिन स्कूल की परीक्षाओं का हवाला देकर अनुमति नहीं दी गई। कांग्रेस नेता ने कहा है कि कुछ स्थानों पर हमें बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि हमें परीक्षाओं का हवाला देते हुए सार्वजनिक बैठकें आयोजित करने की अनुमति नहीं मिल रही है।
भारत जोड़ो न्याय यात्रा को असम सहित पूर्वोत्तर में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और अब इसे टीएमसी शासित पश्चिम बंगाल में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कर्तव्य पथ पर शुक्रवार को गणतंत्र दिवस परेड देखने के कुछ घंटों बाद फ्रांस के राष्ट्रपति एमेन्युअल मैक्रो रात को दिल्ली में दरगाह निजामुद्दीन औलिया दरगाह पहुँचे। यह दरगाह प्रसिद्ध सूफी निजामुद्दीन औलिया और उनके शिष्य अमीर खुसरो का मकबरा है और यहाँ रोज बड़ी संख्या में लोग पहुँचते हैं। राजधानी नई दिल्ली के मध्य में स्थित 700 साल पुराने इस पवित्र स्थान की यात्रा के दौरान फ्रांस के राष्ट्रपति एमेन्युअल मैक्रो के साथ विदेश मंत्री एस जयशंकर भी मौजूद थे। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक मैक्रो रात करीब नौ बजकर पैंतालीस मिनट सूफी दरगाह पहुँचे और यहाँ आधे घंटे तक वह रुके। इस दौरान उन्होंने यहाँ की मशहूर कव्वाली का भी आनंद लिया। दरगाह में मैक्रो जितनी देर रहे उतनी देर वह वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन से कुछ न कुछ जानकारी लेते रहे। मराठा आरक्षण के मुद्दे पर एकनाथ शिंदे सरकार को झुकना पड़ा है। शिंदे सरकार ने कार्यकर्ता मनोज जरांगे की मांग मान ली है। ये बातें खुद जरांगे ने कही है। मनोज जरांगे ने कहा, मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अच्छा काम किया है। हमारा विरोध अब खत्म हुआ, हमारा अनुरोध स्वीकार कर लिया गया है। हम सरकार का पत्र स्वीकार करेंगे। मैं शनिवार यानी आज मुख्यमंत्री के हाथ जूस पीऊँगा। बता दें कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने शुक्रवार रात मराठा आरक्षण को लेकर आंदोलन कर रहे कार्यकर्ता मनोज जरांगे के पास उनकी विभिन्न मांगों के संबंध में एक मसौदा अध्यादेश भेजा था। मुख्यमंत्री कार्यालय के एक बयान में कहा गया है कि शिंदे ने मांगों पर चर्चा करने के लिए अधिकारियों के साथ बैठकें की और बाद में कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए एक प्रतिनिधि मंडल मसौदा अध्यादेश के साथ भेजा। जरांगे हजारों समर्थकों के साथ पड़ोस के नवी मुंबई में डेरा डाले हुए हैं। ज्ञानवापी परिसर की एएसआई सर्वे रिपोर्ट को लेकर हिंदू पक्ष ने कई दावे किए हैं। गुरुवार को वकील विष्णु शंकर जैन ने रिपोर्ट सार्वजनिक की। उन्होंने कहा है कि रिपोर्ट में सामने आया है कि ज्ञानवापी में पहले हिंदू मंदिर था। इस पर मध्यकालीन और प्राचीन भारत के ज्ञाता एवं पद्म भूषण से सम्मानित प्रोफेसर इरफान हबीब ने प्रतिक्रिया दी है। अलीगढ़ में प्रोफेसर इरफान हबीब ने कहा कि ये एक तरह से सही है, मगर क्या अब मुल्क में यही चलता रहेगा कि कहाँ मस्जिद तोड़कर मंदिर बनाए गए और कहाँ मंदिर तोड़कर मस्जिद। बाबरी मस्जिद का भी कोई तारीखी सबूत नहीं था कि वहाँ कोई मंदिर था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया। उन्होंने ज्ञानवापी मस्जिद के जगह मंदिर होने के सवाल पर कहा कि हाँ, यह सही है, इसका जिक्र कई किताबों में भी आया है, मगर क्या देश में यही चलता रहेगा।
वाराणसी में मौजूद ज्ञानवापी मस्जिद पर विवाद जारी है। इस दौरान भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने शुक्रवार को कहा कि मुसलमानों को ज्ञानवापी मस्जिद स्थल हिंदुओं को सौंप देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि ऐसा कोई बयान नहीं दिया जाना चाहिए जो सांप्रदायिक सभ्यता को बाधित कर सके। गिरिराज सिंह का यह बयान ज्ञानवापी मस्जिद परिसर पर एएसआई सर्वे रिपोर्ट सार्वजनिक होने के एक दिन बाद आया है, जिसमें हिंदूवादियों की नुमाइंदगी करने वाले वकील ने दावा किया था कि मस्जिद की तामीर पहले से मौजूद मंदिर को ध्वस्त करने के बाद की गई थी। सिंह ने कहा, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की है और सनातनियों ने इसका स्वागत किया है, लेकिन हमारी मांग हमेशा से अयोध्या, काशी और मथुरा रही है। उन्होंने आगे कहा है कि मैं अपने मुस्लिम भाइयों से अपील करूँगा कि जब सारे सबूत सामने आ जाएँ तो काशी को हिंदुओं को सौंप दे ताकि सांप्रदायिक सौहार्द बना रहे। हमने आजादी के बाद कोई मस्जिद नहीं तोड़ी है, लेकिन पाकिस्तान में कोई मंदिर नहीं बचा है। इजराइल और हमास के बीच जारी युद्ध के दौरान अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे ने एक महत्वपूर्ण फैसला सुनाया है। वर्ल्ड कोर्ट ने इजराइल से कहा है कि वह गाजा पट्टी में अपने हमले में कुछ मौतों और नुकसान का पूरा हवाला दे और किसी भी तरह की गंभीर चोट या नुकसान को रोके। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि इजराइल यह सुनिश्चित करे कि उनकी सेना गाजा में नरसंहार नहीं करे और वहां मानवीय स्थिति में सुधारवादी कदम उठाए। इसके साथ ही अदालत ने इजराइल से इस मामले में एक महीने के भीतर रिपोर्ट देने को कहा है। दक्षिण अफ्रीका ने इजराइल पर गाजा पट्टी में नरसंहार का आरोप लगाते हुए संयुक्त राष्ट्र की शीर्ष अदालत का रुख किया था। इसी याचिका पर सुनवाई करते हुए अपने फैसले में कोर्ट ने ये आदेश दिया है। हैदराबाद के बाएं हाथ के सलामी बल्लेबाज तन्मय अग्रवाल ने शुक्रवार को क्रिकेट के इतिहास के रिकॉर्ड बुक में अपने नाम को सुनहरे अक्षरों से लिखकर पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया। उन्होंने रणजी ट्रॉफी में अरुणाचल प्रदेश के खिलाफ क्रिकेट के किसी भी प्रारूप में अब तक का सबसे तेज तेहरा शतक एक सौ सैंतालीस गेंदों में बनाया। तेहरा शतक लगाने के दौरान उन्होंने भारत के पूर्व ऑलराउंडर रवि शास्त्री के उनचालीस साल पुराने रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया। 119 गेंदों में 200 रन किसी भी भारतीय द्वारा बनाया गया सबसे तेज प्रथम श्रेणी दोहरा शतक था। शास्त्री ने उन्नीस सौ चौरासी से पचासी के सीजन में बड़ौदा के खिलाफ 123 रनों में डबल सेंचुरी बनाई थी। यह अब तक का दूसरा सबसे तेज प्रथम श्रेणी दोहरा शतक है। अफगानिस्तान के शफीकुल्लाह शिनवारी ने 2017-18 में बूस्ट रीजियंस के खिलाफ काबुल क्षेत्र के लिए नवासी गेंदों में अपना दोहरा शतक बनाया था।